जब से आदीपुरिश का टीजर निकला है, लोग उसके पीछे हाथ दो कर पड़ गए है, मुवी रिवियर्ड से लेके पॉलिटीशन सब बिड मारा हुआ है, देखो भाई, हमारा रावन जैसा भी था, मगर वो छपरी तो नहीं था, कुछ सेंसलेस आर्गिमेंट्स भी आ रहे है, जैसे कि हनुमान जी के कपड़े में चमडा क्यों है, ये तो यार आज की मूवी है ना, इसमें आज की अलिमेंस तो होंगे ही, किप भी बंदर का टेक्च्चर इतना शाइनी नहीं होता, प्लैनेट आफ दी एपस देखी है, उनके बंदर सच में बहुत रियलिस्टिक लग रहे है थे, उसके बाद आप इनकी लाइटिंग इप्रूफ कर सकते है, जैसे कि आप इस शॉट में देख सकते है, कि पीछे की बिल राइडर भी उपर नीचे होता है, मगर यहां रावन एक ही जगा पर बैठा हुआ है, उस चमगादर के विंग्स लप करने से इस पर कोई एफेक्ट नहीं आ रहा है, ऐसा कैसे हो सकता है, आदी पूरिश चले या ना चले, वी एफेक्स के वज़े से लोगों को अपना की की थी, इसे हम फ्लॉप तो नहीं बोलेंगे, मगर इसे वो रिकॉग्निशन नहीं निल पाई, जो यह डिजर्व करती थी, हम सब सोचते हैं कि अगर हमारी फेवरिट गेम के कैरेक्टर बाहर आ जाए, तो क्या होगा, इस मूवी ने इस कॉंसेट को एक्स्पोर किया, कि अगर सच में गेम के कैरेक्टर बाहर आ गए, तो क्या क्या हो सकता है, अरे यार इनके गेम्स वाला कॉंसेट इतना तगड़ा है कि इस पे एक पूरा का पूरा सिनेमाटिक रिवर्स बन जाए, जहां जिस तरह रावन गेम से बाहर आया था, उसी तरह बहुत से फेमस गेम में कोई और कर रहा था, मैं तो कहता हूँ लोहा गरम है, आप थोड़ा मार दो, ट्विटर पर चला दो ट्रें, वीवान रावन पार्ट टू, आप पबलिक हो, डैक्टर अगर आपके नहीं सुनेंगे तो और किसकी सुनेंगे, और SR के कभी फैंस को निराश नहीं करते, हम उनकी अक्टिंग तो एक वज़ा है, मगर उन्होंने अपनी फीस को काट कर डैक्टर को बहुत से पैसे वापस दिये थे, ताकि वो VFX को और इंप्रूव कर सके, उन्होंने ओडियंस की सोची, कि अगर ओडियंस को ये मुवी अच्छी लगी, तो उने आगे भी पैसे कमान का मौका मिलेगा, इसी वज़े से मैट्रिक्स उनकी आज तकी सबसे बेस्ट फिल्म है, आपको पता है कि हमने जो बच्पन में रामायन देखी थी, ये काटून वाली, ये एक एनिमे है, जब मैंने ये बात पढ़ी तो मुझे भी नहीं पता था, कि ये इंडिया के बाहर जापान ने बनी है, और इसे बनाया है, कुछ इंडिया के डार्डिर्श के बना रहे है, वो बच्चों के बना रहे है, इसलिए उन्होंने सारे आलेमेंट्स को उसी तरह रखने का कोशिश किया, ताकि बच्चे से इंजोई करें और वो मुवी आज तक चलती आरही है, अगर रमायन को बहुत ही अच्छे तरीके से बनाया गया तो ये पूरे के पूरे वर्ल को पसंद आएगी और हमारे कल्चर को और रिकॉगनिशन मिलेगी तो आप मुझे कमेंट्स बताइएगा कि आपको आदी पूरिश्य क्या उमीद है और क्या रावन का दूसरा पार्ट आना चाहिए मैं सच में जानना चाहता हूँ कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रू कीजेगा